जय हिंद दोस्तों, मैं satish स्वागत करता हूं आपके channel exam practice with satish में। तो KVS pedagogy practice set का अगला पार्ट ये, इसका हम 59वां सेट कर रहे हैं। इसके पहले हम लगभग 58 प्रैक्टिस सेट कर चुके हैं। यदि आपने प्रैक्टिस नहीं करी है तो please check out these videos और अच्छे से प्रैक्टिस करिए, क्योंकि रिसेंटली पता है कि आपकी KVS exam date भी आ गई है, जो कि आपके फरवरी में सारे एग्ज़ाम हो जाने हैं। इसलिए आप तैयारी को डबल कर दीजिए, प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा करिए और अच्छे से अच्छे मार्क्स एग्जाम में गेन करिए। तो ये video KVS CTET, UP TET, super TET तीनों के लिए बहुत ही उपयोगी है, जिन एग्जाम में आपकी pedagogy वाला पोर्शन पूछा जाना है। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की वीडियो। आज की वीडियो का पहला प्रश्न, किस पाठ्यक्रम दृष्टिकोण में छात्रों को आगामी कक्षाओं में विषय वस्तु को हमेशा संशोधित करने का अवसर मिलता है? In which curriculum approach the student always have to the, uh, the opportunity to revise the content in the coming class. तो कौन सी अप्रोच रहती है? ये साकेंद्रिक अप्रोच रहती है, कॉन्सेंट्रिक अप्रोच। कॉन्सेंट्रिक कैसे रहती है? इसमें एक स्पाइरल एक ग्राफ बनता है जिसमें कोई बच्चा मान लीजिए इधर पे कोई सीख रहा है, उसी चीज़ को वो एक अगले लेवल पर बड़ी क्लास में भी सीखता है। मान लीजिए आपने भी पॉल्यूशन वाला चैप्टर तो पढ़ा ही होगा प्राइमरी क्लास में, सेकेंडरी क्लास में भी पढ़ा होगा, हायर सेकेंडरी क्लास में, इवन कॉलेज में भी पढ़ाया जाता है। बस उसको मॉडिफाई होता रहता है, उसमें नया ज्ञान जुड़ता रहता है। तो ये अप्रोच जो कहलाती है आपकी कॉन्सेंट्रिक अप्रोच कहलाती है। पढ़ते हैं अगले प्रश्न में, पाँच ई मॉडल को लोकप्रिय बना, ए, लोकप्रिय पाठ्य योजना में से एक माना जाता है, जिसका उपयोग सामाजिक विज्ञान सहित विभिन्न पाठ्य योजना विकसित करने के लिए किया जाता है। तो इस मॉडल का जो दूसरा चरण वह क्या है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। अब यदि पाँच ई मॉडल को यदि हम चुने, इस पाठ्य योजना के पाँच ई मॉडल हैं, तो इसका मतलब फाइव टाइम्स ई आएगा और इसके अलग-अलग फुल फॉर्म होंगे। तो पहला जो है, पहला है एंगेज करना बच्चों को। जब आप पाठ पढ़ाते हैं, आपकी पाठ्य सामग्री ऐसी रहनी चाहिए जो बच्चे इंटरेस्ट लें, एंगेज हो सकें। इसके बाद आता है दूसरा चरण एक्सप्लोर का, आपको एक्सप्लोर करना है। एक्सप्लोर का मतलब आपका हो गया अन्वेषण करना है। तीसरा आ जाता है आपका क्या है कि एक्सप्लेन आ जाता है, आपको चीज़ें एक्सप्लेन करनी है, एक्सप्लेन करना है। उसके बाद एलेबोरेट आ जाता है, एलेबोरेट, एलेबोरेट विस्तार करना है। और लास्ट में इवेल्युएशन, ये आपको पता होगा इवेल्युएशन होता है, इवेल्युएट। तो ये पांच चरण हो जाते हैं। तो दूसरा जो है वो एक्सप्लोर आता है। और यदि यही हिंदी की बात करें तो हिंदी में पहला आ जाता है एंगेज, मतलब बच्चों को संलग्न करना। इसके बाद क्या है, अन्वेषण करना। तीसरा जो है एक्सप्लोर का मतलब हो गया व्याख्या करना। चौथा इलेबोरेट, इलेबोरेट का मतलब हो गया आपका विस्तार करना। और पांचवा मूल्यांकन करना। तो दूसरा जो अन्वेषण या एक्सप्लोर है ये आपका चरण हो जाता है। यदि आपको नहीं याद है तो प्लीज़ इसे याद कर लीजिए, मे भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है एग्जाम में। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
कौन सी कक्षा में सामान्य शिक्षण सामग्री है? Which is the common teaching material in the classroom. तो इसकी जो सबसे है ये है ब्लैक बोर्ड, जो सबसे कॉमन टीचिंग क्लासरूम है, टीचिंग ये सामग्री है, टीचिंग मटेरियल है। आपको पता है ब्लैक बोर्ड का सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं, एक नॉर्मल टीचिंग कहला गई, और आप उसमें कलर्ड चौक यूज़ करके आप क्लास को अच्छा बना सकते हैं, इफेक्टिव बना सकते हैं। इसमें ये भी आ जाता है, अभी जैसे पुराने समय में ब्लैक बोर्ड का कलर ब्लैक हुआ करता था, अब थोड़ा सा रोशनी की करण की, क्योंकि जो ग्रीन में आँखों के लिए हेल्दी रहता है ग्रीन जो है, इसलिए ग्रीन बोर्ड यूज़ किए जाते हैं ब्लैक कलर की जगह पे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अधिगम के आकलन के अन्य तरीकों के विपरीत अधिगम के रूप में आकलन पूर्ण रूप से निम्नलिखित में से किससे नियंत्रित होता है? ये आपको मैंने बताया है असेसमेंट ऑफ लर्निंग, एक असेसमेंट फॉर लर्निंग। तो जब असेसमेंट के द्वारा भी बच्चे खुद से सीखते हैं, अपना सेल्फ इवेल्युएशन करते हैं, तो ये कहलाता है असेसमेंट ऑफ लर्निंग। और इस ये किसके द्वारा नियंत्रित होता है? ये छात्र के द्वारा, केवल एक छात्र के द्वारा ही ये सिर्फ नियंत्रित होता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य के संदर्भ में भोजन विकार क्या है? जो भोजन विकार है आपका, जो ईटिंग डिसऑर्डर है, एक टाइप से मेंटल हेल्थ को शो करता है कि आपके मानसिक रूप से कुछ आपके दिमाग में ऐसा भर गया है जिसकी वजह से आप या तो बहुत ज़्यादा खाना खा रहे हैं, बहुत कम खाना खा रहे हैं, आपका ईटिंग डिसऑर्डर हो चुका है। तो इसके लिए कौन सा आपको देखना है कौन से कथन सही हैं शारीरिक मानसिक स्वास्थ्य के संदर्भ में। एनोरेक्सिया नर्वोसा, बुलिमिया नर्वोसा दोनों इंपॉर्टेंट है। अब मैं बता दूं होता क्या है, पहले इसको देख लेते हैं। भोजन में असामान्य प्रतिरूप शामिल है, ये सही है। बुलिमिया नर्वोसा आत्म भुखमरी, ये गलत है। आपका केवल ऑप्शन जो है एक सही हो जाता है। आपको बता दूं एनोरेक्सिया नर्वोसा क्या कहलाता है, जब आप मन, मन से खुद को हैवी वेट मान लेते हैं। ज़्यादातर ये जो किशोर रहते हैं, एडोलेसेंस एज के रहते हैं, वो मानते हैं, गर्ल्स भी थोड़ा ज़्यादा मानती हैं, क्योंकि किशोर जब होंगे वो जनरली क्या करते हैं, अपना वजन नापते रहते हैं और कम वेट होने के बावजूद भी वो खुद को फील करते हैं कि वो ज़्यादा हैवी हैं और कम खाना खाते हैं। सो इससे उनकी हेल्थ को प्रॉब्लम होती है। एनोरेक्सिया नर्वोसा कहलाता है, ये मानसिक स्वास्थ्य है, को प्रभावित करता है। और बुलिमिया नर्वोसा ये है कि जब एक, एक बार में आप बहुत ज़्यादा भोजन करते हैं, मतलब एक या दो बार भोजन करते हैं बट बहुत ज़्यादा भोजन करते हैं, आपका फैट बहुत ज़्यादा बढ़ता है। और ये सब क्या कहलाता है, ये मैं बताऊं क्या कहलाता है। जैसे आप फास्ट रखते हैं, जनरली फास्ट रखते हैं और एक बार में एक टाइम में बहुत ज़्यादा भोजन कर लेते हैं, जो फैट फैटी हो जाती है बॉडी इससे। तो ये क्या है, ये दोनों जो हैं आपके भोजन विकार हैं। केवल एक ऑप्शन आपका सही है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा कथन मामूली बीमारी के संदर्भ में सही है? तो जो मामूली बीमारी जो है माइल्ड इलनेस है, कुछ दिनों तक चलती है और शायद ही कभी गंभीर होती है कि डॉक्टर के ध्यान की आवश्यकता होती है, ये भी ठीक है। नॉर्मल आपको रैशेस हो रहे हैं, आपको थोड़ी छींक आ गई है तो ये नॉर्मल बीमारी है, ठीक हो जाती है। खांसी सिसकी नाक बहना बचपन का एक हिस्सा है, ये सबके साथ हुआ होगा। तो आपके जो ऑप्शन वन एंड टू दोनों इसके करेक्ट आंसर हैं। बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा कि कौन सा समावेशी शिक्षा का एक उद्देश्य है? तो स्पेशल नीड जो होते हैं, स्पेशल एजुकेशन नीड वाले चाइल्ड हैं, बिना स्पेशल एजुकेशन नीड छात्रों के समान ग्रेड होना चाहिए, मार्क्स एक जैसे होने चाहिए, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि छात्र ही अलग हैं, एकदम स्टूडेंट्स अलग हैं, इसलिए समान ग्रेड नहीं होने चाहिए, उनका अलग क्राइटेरिया होना चाहिए इवेल्युएशन का। जो बोल नहीं पाते हैं, बौद्धिक जिनका मूक है, जो दृष्टिबाधित है, सुन नहीं सकते हैं ना। सामान्य शिक्षक सेटिंग्स की सामग्री में एस ई एन के साथ छात्रों के व्यक्तिगत लक्ष्यों को पूरा करने के लिए ये समावेशी शिक्षा का जो है ये ऑप्शन नंबर केवल दो इसका सही उत्तर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कौन सी प्रथा, कौन सी प्रैक्टिस जो है शिक्षा में समावेशन को बढ़ावा देती है, इंक्लूजन को? तो शारीरिक दंड देना, प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अधिगम, मानकीकृत। ये एक और चीज़, कभी भी स्टैंडर्ड वर्ड आता है तो वो गलत होगा करिकुलम के लिए, क्योंकि हमारे करिकुलम को फ्लेक्सिबल रखा गया है। हमें नहीं पता होती है कि कक्षा में बच्चे को कौन सी नई समस्या आ जाए, तो यदि हम स्टैंडर्ड करिकुलम रखेंगे तो सबके साथ एक जैसा हमें व्यवहार एक जैसा सिखाना पड़ेगा, जबकि आपको पता है कि इसमें वैरायटी रहती है, है ना, बहुत सारी पेडागॉगी यूज़ करनी पड़ती है बच्चों की नीड नीड के अकॉर्डिंग। तो ये जो विविधता का सम्मान जो है, रिस्पेक्ट ऑफ डाइवर्सिटी, ये जो है आपके समावेशन को बढ़ावा देती है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम 2016 बहुत इंपॉर्टेंट है, आरपीडीडब्ल्यू कहलाता है एक्ट। तो ये जो है बौद्धिक क्रियाशीलता में समाबद्धता वाले, सीमाबद्धता वाले व्यक्ति को संबंधित संबोधित करने का उचित तरीका क्या है? जो बच्चे बौद्धिक क्रियाशीलता है जिनमें जिनमें कम है, उनको हम क्या बोलेंगे? तो उन्हें कहेंगे कि वो ऐसे पर्सन कहलाएंगे जिनमें इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी है। यही प्रश्न पूछा गया था। रोहन प्रमस्तिष्क पक्षाघात से पीड़ित है। प्रमस्तिष्क का मतलब शरीर, करीबी शरीर में कोई क्षति, चोट लग जाती है, तो उससे जो आपका सेरिब्रल प्लेसी जो है पक्षाघात हो जाता है, तो उसके कारण उसके शरीर का एक हिस्सा पूरा प्रभावित है, वो किसके अंतर्गत आएगा? तो यदि एक हिस्सा प्रभावित है, मान लीजिए कोई एक बॉडी है, उसका पूरा राइट, आपका राइट पार्ट और लेफ्ट कोई एक पार्ट प्रभावित है पूरा पूरे शरीर का, वो आपका अर्धांगघात या फिर हेमीप्लेजिया कहलाएगा। यदि दो तीन अंग प्रभावित हैं, दो अंग का मतलब ज़्यादातर हाथ या पैर से रिलेशन है, हाथ और पैर यदि प्रभावित है, चतुरंग मतलब पूरा शरीर यदि प्रभावित है पक्षाघात से, तो फिर क्या कहलाएगा वो आपका क्वाड्रिप्लेजिया कहलाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। पी डब्ल्यू डी उन्नीस सौ पंचानवे के किसी व्यक्ति को श्रवण बाधित के रूप में प्रमाणित करने के लिए कोई बच्चा जो है हियरिंग इम्पेयर्ड है बच्चा, उसको हम कैसे लेबल करेंगे, पहचानेंगे? तो कितनी श्रवण बाध्यता होनी चाहिए, कितने डेसिबल की होनी चाहिए जो ध्वनि वो नहीं सुन सकता। तो इसके लिए जो सही उत्तर हो जाएगा आपका 60 डेसिबल, ये उन्नीस सौ पंचानवे में कहा गया है कि 60 डेसिबल की यदि ध्वनि नहीं सुन पा रहा है, इसके ऊपर की सुन ले रहा है, तो वो बच्चा जो है श्रवण बाधित माना जाएगा। ये इसका सही उत्तर हो जाएगा, आपको इसको याद कर लेना है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। कौन सा निकाय भारत में विकलांग व्यक्तियों पुनर्वास के क्षेत्र में प्रशिक्षण नीतियों और कार्यक्रमों को नियंत्रित करता है? बहुत इंपॉर्टेंट है, भारतीय पुनर्वास परिषद, रिहेबिलिटेशन काउंसिल ऑफ इंडिया। ये जो है भारत में क्या करता है? विकलांग व्यक्तियों के पुनर्वास के क्षेत्र में प्रशिक्षण नीतियों, कार्यक्रमों को नियंत्रित करता है। आगे बढ़ते हैं। समावेशी शिक्षा किस पर बल देती है? इंक्लूसिव एजुकेशन जो है व्यक्तिगत विभिन्नताओं को पहचानते हुए पाठ्यचर्या में लचीलापन, विद्यार्थियों की क्षमता के आधार पर पृथक्करण, मानक पाठ्यचर्या की चर्चा कभी नहीं की गई है, पृथक्करण भी नहीं कहा गया है। विशिष्ट जरूरत वाले बच्चों के लिए केवल व्यावसायिक, ये भी नहीं है। तो इसका जो पहला उत्तर है ये इसका सही हो जाएगा। Flexibility in the curriculum as the result of recognition of individual differences. देखिए आप तभी एलिमिनेट करने में संभव होंगे, सक्षम होंगे, जब आप बहुत सारे क्वेश्चन की आप प्रैक्टिस कर चुके होंगे। आपके दिमाग में पहले ही दो तीन ऑप्शन जो है आप एलिमिनेट कर पाएंगे, उससे आपके चांस बढ़ जाएंगे आपके उत्तर सही होने के। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। कार्य शिक्षा के संदर्भ में समुदाय की क्या भूमिका है, कम्युनिटी का रोल क्या है वर्क एजुकेशन में? वैज्ञानिक सिद्धांतों के मनोबल को गिराना, ये नहीं है आपका। कार्य शिक्षा जो है आपका वर्क एजुकेशन में कम्युनिटी का क्या रूप है? समुदाय। समुदाय का मतलब यहाँ पर शिक्षक, आपके बच्चे, आपके वो माता पिता, समाज, ये सब आ जाता है। शैक्षिक प्रक्रिया की निगरानी, यही इसका सही उत्तर है कि मॉनिटर हो जाए, एजुकेशनल प्रोसेस की मॉनिटरिंग हो जाए, तो यही समुदाय की भूमिका होती है। सोच को सीमित करना, क्रिटिकल थिंकिंग, या स्पिरिचुअल एटमॉस्फेयर बनाना, ये उद्देश्य नहीं होता है। आपका ऑप्शन टू करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। लक्ष्य आधार निर्धारित करना विद्यालय विकास योजना का सबसे गहन हिस्सा है। एकदम ठीक बात है कि जो स्कूल डेवलपमेंट डेवलपमेंट प्लान बनता है उसमें सेटिंग गोल जो है सबसे इंपॉर्टेंट होता है। तो कौन सा इसमें ट्रू है इस कॉन्टेक्स्ट में? एक प्राप्त करने योग्य लक्ष्य सूक्ष्म होना चाहिए, तो लो होना चाहिए, ये नहीं है कि हम बहुत लो ले, गोल लेकर के चलें ताकि वो शुरू में एक दो महीने में ही पूरा हो जाए कि पूरा करना। एक प्राप्त करने योग्य लक्ष्य या यथार्थवादी होना चाहिए, जो प्राप्त भी कर सकें और जो रियलिस्टिक भी हो। ऐसा ना हो कि एकदम आपने एकदम आदर्श स्थिति मान ली जो अमेरिका इधर के स्कूलों की होती है, तो आप वो इंडिया के ज्योग्राफिकल के हिसाब से कभी नहीं आप पूरा कर पाएंगे। आगे बढ़ते हैं।
अचीवेबल स्टैंडर्ड होना चाहिए, स्टैंडर्ड भी नहीं होना चाहिए कि एकदम स्टैंडर्ड आप बना लो जिसे आप पूरा ही नहीं कर पाओ। उच्च लक्ष्य होना चाहिए, ये भी नहीं है। रियलिस्टिक होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। एक समय सारणी जो पूरे स्कूल के कार्यक्रम का एक पूर्ण सही व्यापक तस्वीर तस्वीर देती है, इस पर डैश डैश के रूप में विचार किया जाता है। तो आपका मास्टर टाइम टेबल, ये सभी प्रकार के टाइम टेबल स्कूल में यूज़ होते हैं। एक जो कंसोलिडेटेड टाइम टेबल रहता है, ये जनरली एक आपके स्टाफ रूम में लगा रहता है, जो जिसमें पूरे बड़े पूरे स्कूल में हर एक टीचर का हर एक क्लास का वर्णन रहता है। मास्टर टाइम टेबल आपके टाइम टेबल इंचार्ज या फिर एक एचएम के पास कॉपी रहती है। जनरल टाइम टेबल कहलाता है, जो कि एक आपका क्लास टीचर का स्पेशल हो गया या फिर आपका एक अलग से बच्चों का हो गया, वो जनरल टाइम टेबल हो जाता है। तो ये तीनों इसके सही उत्तर हो जाएंगे। आगे देखते हैं, कौन सा समुदाय जो कम्युनिटी है को शामिल करने का एक तरीका हो जाता है कि समुदाय के प्रतिनिधियों द्वारा उपस्थिति की निगरानी करना, समुदाय के समर्थन के साथ छात्रों को व्यावसायिक कौशल सिखाना। तो ये जो है ये समुदाय को शामिल करने का दोनों तरीके हैं, ये दोनों आपके उत्तर सही हो जाते हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निर्देशात्मक नेतृत्व के रूप में पाठ्यचर्या नेतृत्व की चर्चा किसने करी है? Who discuss curriculum leadership as a instructional leadership? तो फिडलर ने 1997 में की है। आपका टॉपिक भी इंपॉर्टेंट है ये, इसको आप याद कर लीजिएगा कि करिकुलम लीडरशिप को इंस्ट्रक्शनल लीडरशिप, इसका मतलब ये जो स्कूल के लीडर्स होते हैं, लीडर्स का मतलब यहाँ पर जनरली एचएम से, प्रिंसिपल सर से लिया जाता है। तो उन्हें क्या है कि करिकुलम लीडरशिप को इंस्ट्रक्शनल, आपको इंस्ट्रक्शंस भी देने हैं, साथ में इन्वॉल्व भी होना है, आपको रुचि लेनी है कि स्कूल में क्या चल रहा है, कौन सा करिकुलम चल रहा है, है ना, और क्या गोल्स रखे गए हैं, पढ़ाई कैसी, ये इन सब में बहुत रखना है। इसी के साथ साथ एक वर्ड में बहुत इंपॉर्टेंट बता दूं, इस बार की जो एनईपी में बहुत ज़्यादा चर्चा की गई है लीडरशिप के बारे में, जो मैंने पढ़ा है हाल ही में, तो दो चर्चा की गई है कि लीडरशिप बाय पोजीशन और एक है लीडरशिप बाय एक्शन। तो यहाँ पर इसको मना किया गया है कि आपको समझ, आप दोनों के अर्थ समझ लें। लीडरशिप बाय पोजीशन, इसका मतलब आपको पता है नेता, लीडरशिप कौन होता है, नेतृत्व। तो पोजीशन का मतलब यदि हमारे स्कूल के एचएम हैं तो वो एचएम है इसलिए वो लीडरशिप है, ऐसा हमें नहीं मानना चाहिए। लीडरशिप बाय एक्शन, उन्हें उनके कार्यों से ये शो होना चाहिए कि वो एक लीडर हैं। तो हाँ, यदि पोजीशन है तो लीडर बाय पोजीशन को मना किया गया है कि पोजीशन से आपको लीडरशिप नहीं बनना है, और लीडरशिप बाय कैसा बनना है, एक्शन। इसी के लिए तरह तरह से आपके एग्जाम करवाए जाते हैं जिसमें पूछा जाता है।
जैसे आपको पुराना पैटर्न क्या चला आ रहा था, कई स्कूलों में होता है एक आपका पी, आपके पीजीटी होते हैं वो सीनियर हो जाते हैं, प्रमोशन करके प्रिंसिपल बना दिया जाता है, काफ़ी राज्यों में होता है। तो क्या ये क्राइटेरिया कि एक सीनियर टीचर है इस वजह से वो प्रिंसिपल के या प्रिंसिपल सर के वो सारे गुण रखता है, क्योंकि ये टीचिंग पोस्ट हो गई या आपकी एडमिनिस्ट्रेशन पोस्ट हो गई, आपको मैनेज करना है, फाइनेंशियल भी, आपको स्कूल भी, तो इसलिए ये टेस्ट अब रखे जाने लगे हैं। केवी में भी टेस्ट होता है और हर चीज़ पूछी जाती है जो एक प्रिंसिपल होने के लिए, एक लीडर होने के लिए ज़रूरी होता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न में। छात्र शिक्षण में निर्देशों का पदा नियमन, तो pedagogy of instructions is important in student teaching. तो कुछ छात्रों को सीखने के लिए प्रेरित करता है, तो ये नहीं है। शिक्षक विषयों को पूरा करते हैं, ऐसा भी नहीं है कि पेडागॉगी इंस्ट्रक्शन से केवल कमज़ोर छात्रों की मदद सभी की करी जा सकती है, छात्रों को गलती करने से रोका जाता है। ये जो कहलाएगा आपका pedagogy of instructions is important in student teaching. तो जो निर्देशों का पदा नियमन है, छात्रों को गलती करने से रोका जाता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। एक इनिशिएटर के रूप में जो एक लीडर की भूमिका क्या नहीं है, काम करने नए तरीकों की कल्पना करना, तो ये एक इनिशिएटर कहला गया। परिवर्तनों की आवश्यकता पूर्वाभास, ये भी एक इनिशिएटर है। गतिविधि की स्पष्ट रेखा तय करना, ये भी एक इनिशिएटर है। लेकिन ये जो मित्रता और स्वीकृति प्रदान करना, प्रोवाइडिंग फ्रेंडशिप एंड एक्सेप्टेंस, ये भूमिका है, लेकिन ये एक इनिशिएटर या आरंभकर्ता के रूप में भूमिका नहीं है। बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न में आज के। आ, अगला प्रश्न है, स्कूल के निर्णयकर्ता के रूप में एसएमसी जो स्कूल मैनेजमेंट कमेटी होती है, आपको पता है कि एसएमसी में पेरेंट्स आते हैं, भाग लेते हैं, स्कूल के रहते हैं प्रतिनिधि। तो अभिभावक प्रबंधकों के चुनाव में मतदान करना या खड़ा होना चाहिए। स्कूल क्या कर रहा है, इसे कैसे चलाना चाहिए, इसके बारे में सुझाव देना चाहिए। किसको देना चाहिए? पेरेंट्स को सुझाव देना चाहिए। इसका सही उत्तर ये हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। स्कूल सभा या स्कूल असेंबली, स्कूल असेंबली का मतलब मॉर्निंग असेंबली होता है जो सुबह होती है, को विकसित करने वाली सह पाठ्यचर्या जो आपके को करिकुलर एक्टिविटीज़ है, केंद्र के रूप में कार्य करती है। कौन? सांस्कृतिक कौशल, शारीरिक मनोरंजन, तो ये तीनों नागरिक कौशल जो है एक बड़ा व्यापक शब्द हो गया। एक नागरिक बनाने के लिए जितने भी कौशल जरूरी हैं वो आपके डेवलप किए जाते हैं। असेंबली पर्पज होता है असेंबली का। अगला प्रश्न देखते हैं, शिक्षक सहयोग को बढ़ावा देने के लिए अवसर बनाने के लिए आवश्यक है जो creating opportunity to promote teacher collaboration, teacher का सपोर्ट होना चाहिए, तो उसके लिए क्या आवश्यक है? शिक्षक का ज्ञान, शिक्षक की वृद्धि, पेशे में चुनौतियों का सामना करने, या फिर शिक्षक के व्यावसायिक विकास। बिल्कुल teachers professional development, professional development से संबंधित है यहाँ पर कि डिपार्टमेंट के द्वारा, एजुकेशन डिपार्टमेंट के द्वारा टाइम टू टाइम उनके प्रोफेशनल डेवलपमेंट के लिए ट्रेनिंग्स ऑर्गेनाइज कराई जानी चाहिए, जिससे उनका एक प्रोफेशनल डेवलपमेंट और अपनी वो पेडागॉगी को इम्प्रूव कर सकें। अब हम देखते हैं इसका अगला प्रश्न। तो क्वेश्चन नंबर जो 25 है वो ये है कि राष्ट्रीय स्तर पर बच्चे को शिक्षा के अधिकार की जांच करने के लिए कौन सी एजेंसी सौंपी गई है? तो बच्चों के अधिकार जो हैं वो लागू हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, कहाँ पर मिसबिहेव हो रहा है, लागू नहीं हो रहे, उसके लिए एक एजेंसी है एनसीपीसीआर कहलाती है, आपको अच्छे से याद कर लेना है। राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग, national commission for protection of child and rights, तो ये जो है ये आपके बच्चों के अधिकार की निगरानी करती है हमारे देश में। आगे देखते हैं हम अगला प्रश्न। आ, कौन से परीक्षण के निर्माण का मूल सिद्धांत है? Basic principle of construct constructions construction test. तो कंस्ट्रक्शन टेस्ट का जो है कि वैलिडिटी होनी चाहिए, वैधता, रिलायबिलिटी, विश्वसनीयता, स्टैंडर्डाइजेशन होना चाहिए। जब आप टेस्ट लेते हैं तो उसका उसका स्टैंडर्ड होना चाहिए और इवेल्युएशन जो है ये होना चाहिए। तो चारों आपके इसके सही हो जाएंगे आपके आंसर। बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है 2005 का एनसीएफ अधिक अधिगम किस किस सिद्धांत पर आधारित है? तो कनेक्टिविज्म, बिहेवियरिज्म, कंस्ट्रक्टिविज्म, कॉग्निटिविज्म। तो रचनावाद पर आधारित है। इसकी बहुत चर्चा की गई है कि बच्चों में एक क्रिएटिविटी, जो कंस्ट्रक्टिविज्म है, रचनावाद है, ये बढ़ावा देना, इसके लिए बहुत सारी एक्टिविटीज़ की चर्चा की गई है। समूह जो है, टीचिंग जो है, ग्रुप टीचिंग, ये सब की चर्चा की गई है। अगला एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आरटी 2009 के अनुसार माध्यमिक कक्षाओं में जो मिडिल क्लासेस रहती हैं, सिक्स टू एट कह सकते हैं, इसमें छात्रों और शिक्षकों का क्या अनुपात होना चाहिए, क्या सुझाया गया है आपके आरटी 2009 में ये सुझाया गया है। तो प्राइमरी के लिए वन रेशियो थर्टी होना चाहिए, तो इसलिए ये गलत हो जाएगा। और इसका जो सही है वन रेशियो थर्टी फाइव, इसका आप डबल भी कर देंगे तो यानी दो शिक्षकों पर सत्तर स्टूडेंट ये हो जाएगा। पैंतीस थर्टी फाइव स्टूडेंट है तो वन टीचर होना चाहिए। तो आपका जो ऑप्शन नंबर इसका थर्ड है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो टू रेशियो सेवेंटी, कभी भी वन रेशियो थर्टी फाइव आता है तो वो भी इसका सही उत्तर माना जाएगा। एफ एल एन की क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपने बहुत अच्छे से पढ़ा है। फाउंडेशनल लिटरेसी एंड न्यूमरेसी कार्यक्रम कक्षा में शिक्षण के लिए उपयोग की जाने वाली विधियों पर अधिक ध्यान केंद्रित करता है। छात्रों के निर्माण के लिए शिक्षण की सर्वोत्तम उपयुक्त विधियां कौन सी हैं? तो विधियां दी हैं टीचिंग की कौन-कौन सी हैं। व्यापक तरीके से किया जाना चाहिए, सभी अधिगमों जोड़ सकें, ये भी ठीक है। किताबी ज्ञान पर आधारित नहीं होना चाहिए, जो बुकिश नॉलेज है उसकी जगह पे व्यक्तियों के जीवन से होना चाहिए, ये भी ठीक है। शिक्षण के कई तरीके अपनाना चाहिए और आलोचनात्मक सोच जो है आपकी क्रिएटिव कॉन्सेप्ट जो है सृजनात्मक बनाने के अवसर प्रदान। ये आपके चारों उत्तर आपके सही हो जाते हैं। All of the above is the correct answer of this question. बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि कक्षा में लैंगिक रूढ़िवादिता को दूर करने के लिए शिक्षक को निम्न में से किसे अपनाना चाहिए? तो बच, लैंगिक रूढ़िवादिता मतलब कि कक्षा में ये पहले से बना हुआ कि कुछ काम लड़कियों के होते हैं, लड़कों के होते हैं, लड़कियों और लड़कों में बहुत अंतर समझा जाता है आपके। तो इसको दूर करने के लिए आप क्या है, आप ये बताएंगे कि जो है लड़के लड़कियों से ज़्यादा ताकतवर होते हैं या समझदार होते हैं, ये भी नहीं है। लिंग के अनुसार कि जेंडर के अनुसार उनके व्यवहार करें तो ये ठीक है कि आप उन्हें ये भूल करके कि ये लड़कियों के काम होते हैं, ये जो समाज में प्रचलन है उसको नज़रअंदाज करके उन्हें कार्य सौंपें, प्रोजेक्ट कार्य कराएं, ग्रुप वर्क दें, तो ये जो है आपकी स्टीरियोटाइप है, जेंडर स्टीरियोटाइप, ये जो है दूर हो जाएगा आपके बच्चों से। अगला प्रश्न है जो एक्सटेंशन एजुकेशन है उसका उद्देश्य क्या है? ज्ञान को जोड़ना है, चेंज इन सिस्टम होता है कि developing conviction, flexibility in approach. बिल्कुल दृष्टिकोण में जो लचीलापन है वही एक एक्सटेंशन एजुकेशन है, लचीलापन रहेगा तो पर आपका एजुकेशन में एक्सटेंशन होगा। आप तरह तरह की विधियाँ यूज़ करेंगे कक्षा में पढ़ाने के लिए और यही इसका सही उत्तर हो जाएगा। बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। एनईपी 2020 के अनुसार जो विशेष आवश्यकता वाले बच्चे हैं, children with special need, C W S N child है, इसके लिए दूसरा नाम जो है दिव्यांग चाइल्ड दिया गया है, ये आप याद कर लीजिएगा। आप इसे अच्छा, कई बच्चों को डिसेबल चाइल्ड लग सकता है ऑप्शन, तो ये आपका तुरंत में एक नंबर आपके चले जाएंगे यदि आपने डिसेबल चाइल्ड कर दिया। इसको दिव्यांग वर्ड दिया गया है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। कौन सा, निम्नलिखित में कौन सा लक्षण समस्या समाधान पद्धति में शामिल है? प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड में क्या शामिल है कि ऑब्जेक्ट को जो है अचीव करना, उद्देश्य को, उद्देश्य प्राप्ति के मार्ग में आने वाली कठिनाइयाँ, ये भी है होना चाहिए, और सम्मुख, सम्मुख समस्या के सम-, संतोषजनक समाधान तक पहुंचना, सेटिस्फैक्ट्री सॉल्यूशन तक पहुंचना जो है, और अचीव करना ऑब्जेक्टिव को, ये तीनों जो हैं प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड के ये स्टेप दिए गए हैं। तो ये जो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर वन, जिसमें ही तीनों आपके ऑप्शन सही हो जाएंगे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्राथमिक विद्यालय के स्तर का पाठ्यक्रम दृष्टिकोण डैश डैश विकसित करना होना चाहिए। इसका क्या उद्देश्य होना चाहिए कि क्या विकसित करना? शारीरिक विकास, मानसिक, या ये सभी होना चाहिए। आपके सामाजिक कौशल, मूल्य और अभिक्षमता, एटीट्यूड। एटीट्यूड का मतलब एक बार मैंने बताया था आपका किसी एटीट्यूड सब में होता है, और यहाँ पर वो एटीट्यूड नहीं है जो आप फिल्मों में देखते हैं कि किसी ने नई शर्ट पहन ली तो एटीट्यूड दिखा रहा है, राइट, ये सब नहीं है। एटीट्यूड का मतलब है किसी टॉपिक के बारे में, वस्तु, किसी व्यक्ति के बारे में जो आप सोचते हैं, जो आप रुझान रखते हैं, है ना। रुझान जो है आपने हिंदी वर्ड है, ये सबसे सटीक है कि जो भी आप सोचते हैं, राइट।
यदि आप सोचते हैं किसी के बारे में वो एक अच्छा आदमी है, अच्छी वस्तु, तो ये आपका पॉजिटिव आ हो गया, आपका पॉजिटिव एटीट्यूड हो गया। और यदि आप उसके बारे में गलत सोचते हैं तो आपका नेगेटिव एटीट्यूड हो जाता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा एक परासंज्ञानात्मक कौशल को निरूपित करता है? जो परासंज्ञानात्मक या फिर इसको मेटाकॉग्निटिव स्किल कहते हैं, ये जो होता है अपनी ही सोच की प्रक्रियाओं के विषय में सोचना, thinking about one's own thinking process, खुद से ही सोचना कि हम, हमारी प्रोसेस कैसी है सोचने की, हम किस तरह से चीज़ों को सोचते हैं, बच्चे कैसे सोचते हैं, ये आपका मेटाकॉग्निटिव स्किल के अंतर्गत आता है। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी, काफ़ी सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हुई होगी। आ, आपके लिए कुछ एग्ज़ाम के लिए मैं कुछ आपको देना चाहता, कुछ आपको अपने एक्सपीरियंस शेयर करना चाहता हूँ, क्योंकि आपका एग्ज़ाम की डेट एक महीने बचे हैं, तो सबसे पहले स्ट्रेस बिल्कुल नहीं लें, क्योंकि सिलेक्शन आप तैयारी कर रहे हैं, सिलेक्शन आपका ही होना है, ठीक है। तो पहले खुद पर विश्वास रखें। अब जो है, अब एकदम शांत दिमाग से आप खुद ही सोचें कि आपको क्या करना चाहिए। आपके पास कंटेंट तो पर्याप्त हो चुका होगा, क्योंकि अभी भी आप पढ़ते हुए आए हैं। अब आप उनको समेटने का प्रयास करना है एक एक महीने में, तो लगभग आपके तीस दिन हैं, तो आपको ट्वेंटी और टेन का आपको बनाना चाहिए आपको एक स्ट्रेटजी कि हमें बीस दिन में लगभग पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लेना है, जितना भी डिटेल और साथ में क्वेश्चंस, बिल्कुल क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं भूलनी है। हर दो तीन दिन में एक फुल लेंथ टेस्ट जरूर लगाइए कि जब आपका एक सौ अस्सी नंबर का आप टेस्ट लगाएंगे तो आप हर दो तीन दिन में यदि टेस्ट लगाएंगे, आप दो तीन घंटे में इसे सॉल्व कर लेंगे, ढाई घंटे में, और इसके बाद आपको दो घंटे या एक घंटे देने हैं इसके एनालाइज में, तो आपका साढ़े तीन से चार घंटे समय आपका इसमें लग जाएगा फुल लेंथ टेस्ट लगाने में। तो यदि आपने कम से कम ट्वेंटी फुल लेंथ टेस्ट लगा लिए तो आप यकीन मानिए आपका टेन से फिफ्टीन मार्क्स आपका इंक्रीज हो जाएगा एग्जाम में। क्योंकि जब आप बीस, बीस टेस्ट लगाने का मतलब है आप बीस बार कक्षा के माहौल में रहे, क्योंकि वहाँ भी एक सौ अस्सी क्वेश्चन आएंगे, आपको खुद ही अंदाज़ा रहेगा, रह जाएगा कि आपको किस स्पीड से क्वेश्चंस करने हैं। और जब आप घर में टेस्ट लगाते हैं तो उसको आधे घंटे कम ही मान के चलिए, मान लीजिए टू एंड हाफ आवर का टाइम है तो उसे आप टू आवर मानिए, टू आवर में कंप्लीट करने की कोशिश करिए, अपने समय को बचाइए, है ना। तो ये बीस दिनों में आपको सब कंप्लीट कर लेना है। लास्ट के जो टेन डेज होंगे आप सारी तैयारी एक तरफ रख दीजिएगा, सिर्फ और सिर्फ आपको प्रैक्टिस क्वेश्चन मिल जाए चैप्टर वाइज या फिर अलग से सब्जेक्ट वाइज, और दिन में एक तो हर एक पर डे आपको लास्ट के टेन दिन में फुल लेंथ टेस्ट लगाना है। ये आपको कहाँ मिलेंगे, या तो कोई मार्केट से एक अच्छी कोई ऑथेंटिक बुक जो है वो परचेज कर लीजिए जिसमें आपके आंसर गलत नहीं होते, क्योंकि मैंने भी देखी हैं कुछ ऐसी बुकें आती हैं जिनमें आंसर गलत होते हैं, और आपने यदि पहला टेस्ट लगाया आपके आपका सही है लेकिन ऑप्शन गलत है उसका आंसर, तो वहीं आपका मूड जो है पूरा ख़राब हो जाता है उस बुक को देख करके। तो कोई आप एक ऑथेंटिक बुक ले लीजिए, साथ में जो आजकल ऑनलाइन आने लगे हैं, आप टेक्स्ट बुक जो है टेक्स्ट बुक का ले सकते हैं, बाइजू का ले सकते हैं, एग्जामपुर का ले सकते हैं। तो बाइजू का ज़्यादा ठीक रहता है, टेक्स्ट बुक में थोड़ा सा लेवल कम है, मैं भी टेक्स्ट बुक से, मैं मैं चूँकि हर एक से देखता हूँ, मेरे पास सारे सब्सक्रिप्शन है, एनईपी से भी पढ़ता हूँ, टेक्स्ट बुक, बायजू, तो मेरे जो क्वेश्चन रहते हैं वो हर जगह के मिलेंगे आपको पेडागॉगी के। तो आप बायजू को ले लीजिए और टेक्स्ट बुक भी ले सकते हैं, क्योंकि आपका दो तीन सौ रुपये, दो सौ, आप पाँच सौ रुपये आप खर्च कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे उससे आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे। और ऑनलाइन यूट्यूब चैनल तो मैं आपको प्रोवाइड करा ही रहा हूँ काफ़ी सारे क्वेश्चन। सो अपने पर विश्वास रखिए, तैयारी करिए और ज़रूर आपका सिलेक्शन होगा। और बाकी आप इस बार आप इसको एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लीजिए रिटन, इसके बाद इंटरव्यू की है तो वो आपके लिए फुल गाइडेंस जो है इस चैनल की ओर से मिलेगा, क्योंकि मैं इसमें और सारे टीचर्स के एक्सपीरियंस भी आपको शेयर करवाऊंगा जो हमारे केंद्रीय विद्यालय में पढ़ाते हैं, रेगुलर टीचर्स हैं। इसलिए आपके लिए बेस्ट विशेष हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much for watching this video.